हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो एंगुलर और Laravel video tutorial सीरीज। अगर आपको मेरे वीडियोज अच्छे लगते हैं तो लाइक करना ना भूले और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। प्रीवियस वीडियो में हमने देखा कि Middleware क्या होता है और Laravel में Middleware कैसे कॉल होते हैं। आज हम देखने वाले हैं कि अगर हमें Middleware में हेडर गेट करवाने हो तो कैसे गेट करवाते हैं। अगर हमें रिक्वेस्ट में से हेडर गेट करवाने हो, जैसे हम रिक्वेस्ट में से रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट जो परम्स थे वो गेट करवाते थे, वैसे ही हम हेडर में से अगर कोई भी वैल्यू गेट करवानी हो या सारे हेडर गेट करवाने हो तो कैसे करवाते वो देखने वाले। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने Middleware क्रिएट किया था, उसमें यहाँ पर डीडी करवाया था गेट वन एम्प्लॉय। यहाँ पर हम क्या करते हैं, डॉलर रिक्वेस्ट प्रिंट करवाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो कि जी, जो भी यहाँ पर रिक्वेस्ट में हमें मिल रहा है वो यहाँ पर पैरामीटर, फिर क्वेरी, वो सब मिल रहा है। अगर हमें हेडर गेट करवाने हो रिक्वेस्ट में से तो यहाँ पर रिक्वेस्ट, उसके बाद एरो और यहाँ पर हेडर्स लिखना है, जिससे कि जो रिक्वेस्ट के सारे हेडर होंगे वो यहाँ पर हमें मिल जाएंगे। आप देख सकते हो कि रिक्वेस्ट के जो हेडर पैरामीटर है वो हमें मिल रहा है। यहाँ पर होस्ट मिल रहा है, फिर एक्सेप्ट मिल रहा है, कंटेंट टाइप मिल रहा है। अब हम एक नई की क्रिएट करेंगे जो कि हम टोकन के लिए करेंगे, क्योंकि हम, हमने प्रीवियस वीडियो में देखा कि Middleware में हमें क्या करना है, यूज़र वेरीफाई करना है। तो यूज़र वेरीफाई करने के लिए फ्रंट एंड में से टोकन आएगा, वो टोकन हम यहाँ पे गेट करवाएंगे Laravel में। ये हमने यहाँ पर टोकन ले लिया और टोकन में हम यहाँ पर लॉगिन की जो टोकन की है, जो, जो कि हम रिस्पॉन्स में रिटर्न कर रहे हैं, वो हम यहाँ पर ले रहे हैं। यहाँ से कॉपी और यहाँ पर वैल्यू और यहाँ पर उसकी की रहेगी टोकन। अब हम सेंड करते हैं तो हमें जो हेडर है उसमें यहाँ पर टोकन भी मिल रहा है। अब ये सिर्फ हमें टोकन ही यहाँ पर गेट करवानी हो तो उसके लिए क्या, क्या करना है, यहाँ पर हेडर्स की जगह पे हेडर कर देना है और राउंड ब्रैकेट में हमें हमारी जो की है वो पास करनी है। मैं यहाँ पर टोकन पास कर रहा हूँ तो सिर्फ टोकन की ही वैल्यू यहाँ पर मिलेगी। आप देख सकते हो यहाँ पर टोकन की ही वैल्यू मिल रही है। तो इस तरह से Laravel में रिक्वेस्ट हेडर गेट करवा सकते हैं Middleware का यूज़ करके। Thank you for watching this video.